आप देख रहे हैं Cityweb न्यूज और मैं हूं आपके साथ प्रीति चंद्र। चलिए शुरुआत करते हैं सहारनपुर बुलेटिन की आज की पहली बड़ी खबर के साथ। सहारनपुर चर्चित sehgalhatyakand का आरोपी जोधन भोपाल के राजगढ़ से हुआ फरार। वर्ष 2011 में सहारनपुर में पांच लोगों की हत्या करने वाला sehgalhatyakand का मुख्य आरोपी जोधन भोपाल के राजगढ़ से सहारनपुर पुलिस की कस्टडी से फरार हो गया है। जानकारी के अनुसार सहारनपुर पुलिस सरकारी गाड़ी से आरोपी जोधन को पेशी के लिए ले जा रही थी। आरोपी के फरार होने के बाद एसएसपी सहारनपुर ने पेशी पर ले जाने वाले वीरेंद्र स्वरूप, दरोगा बाकी सब कांस्टेबल सुनील कुमार, सचिन प्रमोद, चालक संदीप सभी पांच पुलिस कर्मियों पर कार्रवाई करते हुए सस्पेंड कर दिया गया है। बेहट से कांग्रेस विधायक नरेश सैनी हुए कोरोना पॉजिटिव। बेहट से कांग्रेस विधायक नरेश सैनी काफी दिनों से बीमार चल रहे थे, जिसके चलते उन्होंने अपनी कोरोना की जांच कराई। वहीं रिपोर्ट पॉजिटिव आने पर उन्होंने ये जानकारी स्वयं अपने फेसबुक अकाउंट के जरिए साझा की है और संपर्क में आए लोगों से आग्रह किया है कि वह भी अपना कोरोना टेस्ट जरूर कराएं। बिजली के शॉर्ट सर्किट से पशुशाला में लगी आग, कई पशु झुलसे, एक की मौत। ननौता ब्लॉक के अंतर्गत आने वाले ग्राम लंढोरा में बीती रात रविंद्र कुमार की पशुशाला में आग लग गई। वहीं आग लगने का कारण शॉर्ट सर्किट बताया जा रहा है, जिसमें दो पशु की हालत गंभीर है, एक पशु की मृत्यु हो गई है। सूचना पर पहुंची भीम आर्मी की टीम ने एसडीएम व तहसीलदार से मुआवजे की मांग की, जिसमें प्रशासन की ओर से आश्वासन दिया गया है। लाखों की चोरी के साथ साथ नाबालिग लड़की का अपहरण कर किया gangrape. ये मामला है ननौता क्षेत्र के गांव माधोपुर का, जहां पर बीती रात चोरों ने घर में घुसकर लाखों रुपए की नकदी व जेवरात चोरी किए और घर में सो रही नाबालिग लड़की का अपहरण कर gangrape किया, जिसके बाद लड़की को बेहोशी की हालत में ईख के खेत में छोड़कर फरार हो गए। पीड़िता ने पिता के साथ थाने पहुंचकर आरोपियों की पहचान भी की है और कार्रवाई करने की मांग की है। सीएचसी पर आयोजित किया गया मानसिक स्वास्थ्य शिविर, जिसका उद्घाटन अपर मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर ओपी गुप्ता व नोडल अधिकारी डॉक्टर ए के त्रिपाठी ने संयुक्त रूप से फीता काटकर किया। शिविर में कुल 70 रोगियों की जांच की गई, जिनमें से 22 रोगियों को दवाइयां व मनोवैज्ञानिक परामर्श भी दिया गया।
baba ramdev ने किया सहारनपुर में patanjali मेगा स्टोर का शुभारंभ। किसान आंदोलन को लेकर कही अहम बातें। सहारनपुर के कोर्ट रोड पर patanjali मेगा स्टोर एंड परिधान का शुभारंभ योग गुरु baba ramdev ने फीता काटकर किया। देखिए क्या बोले योग गुरु baba ramdev.
फिर जो है दो सारे प्रश्न पूछ रहे हो, ज़्यादा मत परेशान करिए। चलो चलो। सहारनपुर के साथ मेरा लगभग तीन दशक पुराना संबंध है। एक वक्त वो भी था जब हरिद्वार और सहारनपुर एक ही जिला हुआ करता था और हमारे आश्रम के पुराने डॉक्यूमेंट एक ही ज़िले के मिलते हैं जो हमें मिलते हैं। आज सहारनपुर में हमने patanjali मेगा स्टोर की ये और उसके साथ में ही patanjali परिधान, patanjali चिकित्सालय एक साथ ही तीन मंजिल का एक बहुत ही भव्य दिव्य स्टोर खोला है। ऐसे लगभग पाँच हज़ार स्टोर्स patanjali के हैं और पाँच लाख से ज़्यादा हम सॉफ्टवेयर डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। patanjali के सामान यूँ दस लाख से ज़्यादा दुकानों पर मिलते हैं, लेकिन क्योंकि patanjali मेगा स्टोर यहाँ एक हज़ार से ज़्यादा patanjali के प्रोडक्ट्स उपलब्ध होते हैं, किसी दुकान में ये प्रोडक्ट उपलब्ध होंगे तो फिर वो दुकान में दूसरी चीज़ें कहाँ रखेगा। इसलिए अपने आप में patanjali मेगा स्टोर एक बहुत बड़ी सौगात होती है जहाँ पर भी खुलता है और लोगों को जो आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी का सपना है, भारत आत्मनिर्भर बने, विदेशी कंपनियों के आर्थिक और सांस्कृतिक लूट और गुलामी से देश को मुक्ति मिले, इसके लिए हम इसको व्यापार के लिए नहीं, लोगों के उपचार और उपकार के लिए, कमाई के लिए नहीं, लोगों की भलाई के लिए इस देश को आर्थिक लूट और गुलामी से बचा करके आर्थिक स्वावलंबन और आर्थिक आज़ादी के साथ-साथ उपचार में भी तो गुलामी चल रही है। विदेशी चिकित्सा की, विदेशी शिक्षा की, खेती खलिहानों से लेकर सब जगह ये जो गुलामी का पूरा कुचक्र है, हम उसको तोड़ना चाहते हैं। और देसी चिकित्सा, देसी शिक्षा और देसी जो हमारी संस्कृति और स्वाभिमान से देश को जोड़ना चाहते हैं, उसी क्रम में आज हम यहाँ सहारनपुर में आए हैं और मुझे विश्वास है यहाँ के लोग इससे ज़्यादा से ज़्यादा लाभान्वित होंगे। यहाँ के लोगों का जो प्रारंभ से हमें बहुत प्यार और आशीर्वाद मिला है, तो उसी की ये सौगात देने के लिए आज बहुत शीघ्रता में, दो दिन पहले मेरे पास विवेक आए थे कि स्वामी जी अब उद्घाटन करना, मैंने कहा बेटे अलग से मुश्किल है, आज हम गीता जयंती के लिए भी आगे हरियाणा में प्रोग्राम है, तो कोरोना काल में भी जो है हमने अपनी गतिविधियों को और शिखर आरोहण दिया है। आप सबकी जानकारी के लिए patanjali हो या रुचि सोया हो, दोनों को ही हमने बहुत प्रामाणिकता से संचालित किया है और patanjali ने और रुचि सोया ने सफलता के नए आरोहण पाए हैं। बहुत जल्दी ही हम इसमें कुछ नया भी करने जा रहे हैं। patanjali में भी बहुत कुछ नया होगा और रुचि सोया में भी बहुत कुछ नया होगा। और आगे हमारा बहुत बड़ा लक्ष्य है कि patanjali और रुचि सोया के माध्यम से इस देश की अर्थव्यवस्था में, इस देश को आर्थिक स्वावलंबन बनाने की दिशा में हम एक बड़ा योगदान दे पाएँ, तो उस दिशा में भी हम आगे बढ़ रहे हैं और नए वर्ष पर कुछ नई घोषणाओं के साथ भी आपसे जल्दी मिलेंगे।
बाबा जी ज- जै- जैसे किसान जो है अ, उस पे है सड़कों पे है आंदोलन हो रहा है तो क्या लगता है कि केंद्र सरकार सुन नहीं रही है?
किसानों का एक बहुत ही संवेदनशील मुद्दा है और मुझे लगता है इसमें और ज़्यादा लंबा नहीं खींचना चाहिए आंदोलन को। कुछ बातें सरकार को और कुछ बातें किसानों को मान करके एक बीच का रास्ता इसमें ज़रूर निकालना चाहिए। अन्नदाता का भी किसी प्रकार से तिरस्कार ना हो और सरकार जो करना चाहती है एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स, और आज पूरी दुनिया में सभी क्षेत्रों में क्रांति हो रही है, तो कृषि क्षेत्र में भी दो तरह से विकास की संभावनाएँ हैं। एक, किसानों को नए अवसर उपलब्ध करा करके, दूसरा उनको उन्नत तकनीकी, उन्नत बीज, सही बाजार उपलब्ध करवा करके उनकी उपज को बढ़ा करके और उपज का मूल्य भी मिले, इसलिए एमएसपी की बात हो रही है। और सरकार ने इस संदर्भ में बार-बार कहा भी है, लिखित आश्वासन देने के लिए भी सरकार तैयार है कि हम एमएसपी को बंद नहीं करने जा रहे हैं, बल्कि एमएसपी को बढ़ाने के लिए और मंडियों को बढ़ाने की बात है और तमाम तरह के जो सुविधाएँ देने की बात है उस पर भी सरकार सहमत है। मैं आश्वस्त हूँ कि ज़रूर कोई ना कोई रास्ता जल्दी निकलेगा और ये गतिरोध खत्म होगा, क्योंकि इस गतिरोध से जहाँ एक और किसानों की भी आगे हानि होने की संभावना है, क्योंकि आगे अब फसल भी आएगी और उसमें निराई गुड़ाई से लेकर के बहुत तरह की उनको दिक्कतें आने की संभावना है, देश की गति भी अवरुद्ध हो रही है। वहीं सरकार और किसानों के बीच इस पूरी तनातनी से राष्ट्र का भी कहीं ना कहीं हित बाधित हो रहा है।
बाबा जी आपने वो एक वो बनाई थी पार्टी उसका क्या रहा? वो
कहाँ पार्टी बनाई, तेरे कहाँ रजिस्ट्रेशन लग गया बावड़े?
स्वाभाविक पार्टी जो बनाई थी आपने तो उसका उसका क्या है भविष्य?
ना ना ऐसा हमने भारत स्वाभिमान, अपना भारत स्वाभिमान ट्रस्ट था बेटा, पार्टी नहीं थी, है ना। तो भारत स्वाभिमान आज भी हमारा एक ट्रस्ट है, न्यास है, और वह भी आज भी पूरे देश में योग का, आयुर्वेद का, स्वदेशी का, वोकल फॉर लोकल का ये जो पूरा आंदोलन है, भारत को आत्मनिर्भर बनाने का जो आंदोलन है, वह आज भी भारत स्वाभिमान का मुख्य लक्ष्य है और उस दिशा में हम कार्य कर रहे हैं। और आज 600 जिलों में 5000 से ज़्यादा तहसीलों में ढाई लाख गाँव में हम लोग आज भी अपने सेवा कार्यों को आगे बढ़ा रहे हैं। ठीक है भाई, प्रणाम।
हत्या का खुलासा न होने पर भैला गांव में लगाया जाम। देवबंद कोतवाली क्षेत्र के गांव भैला में 15 दिसंबर से लापता कार्तिक का शव 19 दिसंबर को गांव के ही करीब गन्ने के खेत में ईंट से कुचला हुआ मिला था। पुलिस द्वारा अब तक हत्या का खुलासा न किए जाने से नाराज आज परिजनों द्वारा व ग्रामीणों द्वारा देवबंद बड़गांव रोड पर जाम लगाया गया। जाम की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने परिजनों और ग्रामीणों को समझाने का प्रयास किया। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हर अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।